तो जैसा कि हमारी वोकैब सीरीज चल रही है ना ईडियम्स की और एंटोनियम सिनोनिम्स की, जो कि KVS PRT TGT and PGT और अदर पोस्ट के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गई है ना। केवीएस के हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और हर एक एग्जाम में इस वोकैब से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको 200 सिनोनिम एंटोनियम कराने वाला हूँ, कुछ मैं आपको ऑलरेडी करा चुका हूँ, 60 के आसपास आपको ऑलरेडी करा दिए और मैं आपको करा दूंगा, ठीक है। आज मैं 30 और कराने वाला हूँ आपको, आगे के हम बाद में देखेंगे, ठीक है। तो उससे पहले आप मुझे एक आंसर देंगे, फिर एक क्वेश्चन का आंसर देंगे। आ, आज का हमारा वर्ड है एब्सटेन। एब्सटेन, सॉरी यहाँ पर गलत लिख दिया मैंने, A B S T A I N, abstain, ठीक है। तो इस एब्सटेन का मतलब क्या होता है, फिर इसका एक सिनोनिम एक एंटोनिम आपको लिखना है। ये वर्ड मैं आपको ऑलरेडी करा चुका हूँ, ठीक है, तो इसलिए आपको इसका बताना पड़ेगा आपको इसका मतलब। और बाकी हम देखते हैं आज की वीडियो में क्या मैं डिस्कस किया हुआ है। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो आज का हमारा फर्स्ट वर्ड है असॉल्ट। असॉल्ट मतलब क्या होता है भाई? असॉल्ट मतलब होता है हमला करना है, फिर अटैक करना, टू अटैक समवन, ठीक है। तो अटैक हो गया, इसका सेम वर्ड हो गया। इसके अपोजिट वर्ड क्या होंगे, एंटोनियम क्या होंगे, डिफेंड। डिफेंड क्या होता है, बचाव करना, या फिर रिट्रीट। रिट्रीट क्या होता है, पीछे हटना, ठीक है। तो रिट्रीट क्या होता है, पीछे हटना, ठीक है। यहाँ पर आगे बढ़ के अटैक करेगा और यहाँ पर पीछे हट रहा है, तो ये अपोजिट हो गई दूसरे के। नेक्स्ट हमारा क्या है, बारबरस। तो बारबरस मतलब क्या होता है, असभ्य या फिर अनसिविलाइज्ड, जो सोसाइटी के अकॉर्डिंग नहीं बातचीत करता है, नहीं उसका वे ऑफ बिहेविंग जो होता है, है ना, जैसे बिहेव कर रहा है वो अकॉर्डिंग टू सोसाइटी नहीं है, मतलब जो सोसाइटी को अच्छा लगे वैसा बिहेवियर उसका नहीं है, तो हम उसको क्या बोलेंगे, अनसिविलाइज्ड या फिर असभ्य इंसान, ठीक है। तो बारबरस मतलब असभ्य या फिर अनसिविलाइज्ड, या बोल सकते हैं क्रूड। तो क्रूड भी क्या होता है भाई, जो सोसाइटी के अकॉर्डिंग बिहेव नहीं करता, जिसका बोलचाल आपको अच्छा नहीं लगता है, ठीक है, तो क्रूड हो गया। फिर इसका अपोजिट क्या होगा, सिविलाइज्ड। तो सिविलाइज्ड क्या होगा भाई, जो सोसाइटी के अकॉर्डिंग बिहेव करता है, सिविलाइज्ड इंसान, सभ्य इंसान, ठीक है भाई। नेक्स्ट हमारा क्या होगा, कमेंस। कमेंस क्या होता है, आरंभ करना या फिर beginning, to start something, to begin something, है ना। तो कमेंस क्या होता है, start. This meeting will commence at 10 PM, 10 AM, चलो सुबह मान लो ना, ये जो मीटिंग है इस टाइम शुरू होगी। तो कमेंस क्या होता है भाई, स्टार्ट होना, बिगिन होना। तो कमेंस हो गया प्रारंभ करना, है ना। इसका सेम वर्ड क्या होगा, स्टार्ट या फिर बिगिनिंग, कुछ भी आप बोल सकते हो यहाँ पर। इसके अपोजिट क्या होंगे, कंक्लूड। तो कंक्लूड क्या होता है भाई, किस चीज का समाप्ति कर देना, निष्कर्ष निकालना है, तो समाप्त एंड पॉइंट की बात कर रहे हैं, या फिर क्लोज। तो क्लोज तो क्लोज ही होता है, पता है आपको। टर्मिनेट, तो टर्मिनेट भी क्या होता है भाई, समाप्त करना या फिर अंत करना। आपने सुना होगा this metro will terminate at this station, तो जो मेट्रो है इस स्टेशन तक जाएगी या फिर यहाँ पर टर्मिनेट हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, इससे आगे नहीं जाएगी, ना, सुना होगा आपने। नेक्स्ट हमारा क्या है, कॉम्प्लेसेंट। कॉम्प्लेसेंट क्या होता है भाई, आत्मसंतुष्ट, जो खुद से सेटिस्फाइड है, जो भी वो कर रहा है उसके लिए वो अपने आप से सेटिस्फाइड है। हाँ भाई तूने जो किया बढ़िया किया है, मजा आ गया ना, मतलब खुद से सेटिस्फाइड है, उसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो कॉम्प्लेसेंट क्या हो गया, आत्मसंतुष्ट, सेम वर्ड सेटिस्फाइड है ना, जो अपने आप से सेटिस्फाइड है। इसमें मतलब ही वही होता है, इसमें मतलब वेरी सेटिस्फाइड टू हिमसेल्फ, अपने आप से ही वो सेटिस्फाइड है, जो तूने किया है बहुत अच्छा किया है, ठीक है। इसका अपोजिट वर्ड क्या होगा भाई, कंसर्न, चिंतित, है ना, वो चिंतित है इस बात को लेके जो किया है वो ठीक है या नहीं है ना, चिंतित, वेरी कंसर्न। नेक्स्ट हमारा क्या है भाई, नेक्स्ट हमारा है कन कंजीनियल। कंजीनियल क्या होता है भाई, अनुकूल, या फिर जो हम चाहते हैं वैसा हो रहा हो, अकॉर्डिंग टू यू, है ना, जो आप चाह रहे हो वो हो रहा है, उसको हम बोल सकते हैं कंजीनियल। तो कंजीनियल क्या होता है भाई, अनुकूल या फिर फेवरेबल, जैसा आप चाह रहे थे वैसा हो रहा है, आपके फेवर में हो रहा है ना, अकॉर्डिंग टू यू हो रहा है एवरीथिंग, तो फेवरेबल बोल सकते हैं। फेवरेबल मतलब जैसा हम चाह रहे हैं वैसा हो रहा है, या फिर कॉर्डियल। कॉर्डियल क्या होता है, फ्रेंडली।
या कंपेटेबल। तो कंपेटेबल मतलब सेम ही होता है, जैसा आप चाह रहे थे वैसा हो रहा है, ठीक है, कंपेटेबल। इसका अपोजिट क्या होगा भाई? अनप्लीजेंट। तो अनप्लीजेंट क्या होता है? अप्रिय, जो लोगों को प्रिय नहीं लगता है, जो लोगों को भाता नहीं है ना, सुहावना नहीं लगता है, प्लीजेंट नहीं है ना। तो प्लीजेंट का अपोजिट क्या होता है? अनप्लीजेंट, ठीक है, जो हम नहीं चाह रहे थे वो हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं अपना नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, नेक्स्ट है डिफाइल। तो डिफाइल क्या होता है भाई? अशुद्ध करना या फिर मिलावट करना, मिक्स करना, करप्ट करना, ठीक है। तो डिफाइल क्या होता है? अशुद्ध करना या फिर करप्ट, कुछ मिक्स कर देना उसमें, है ना। तो सेम वर्ड क्या आ गया इसका? करप्ट, है ना, या फिर मिक्सिंग, ऐसे बोल सकते हैं। करप्ट तो आप जानते हो, करप्शन। इसका अपोजिट क्या होगा? प्योरीफाई। तो प्योरीफाई क्या होता है? शुद्ध करना या फिर ऑनर, सम्मान देना, या फिर एलिवेट। एलिवेट मतलब एक उसका पर्टिकुलर लेवल मानना है ना, ऊंचाई पर मानना, ठीक है। तो उसको भी हम सम्मान भी बोल सकते हैं ना, एलिवेट मतलब ऊंचाई पर मानना, ठीक है, सम्मान देना। नेक्स्ट हमारा क्या है? डेमोलिश। तो डेमोलिश क्या होता है? डिस्ट्रॉय करना या फिर किसी को डिसमेंटल कर देना, है ना, उसके खंड खंड कर देना, तोड़ देना उसको, है ना। तो डेमोलिश आपने सुना होगा, जैसे मतलब चल रहा था अभी डेमोलिश ड्राइव चल रहा था, एक मतलब एक दो दिन तो नहीं, कभी चलता रहता है, मतलब जो हम जेसीबी वगैरह भेजते हैं वो घर को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, या फिर जो हमारे नोएडा में जो टावर्स थे, दो टावर्स है ना, ट्विंस टावर है ना, उनको डिस्ट्रॉय किया गया था। तो डेमोलिश या फिर डिस्ट्रॉय मतलब क्या होता है? किसी चीज को नष्ट कर देना, तोड़ देना, जैसे बिल्डिंग्स को जो है डिस्ट्रॉय डिस्ट्रॉय कर देते हैं, नष्ट कर देते हैं ना, तो उसको यहाँ बोल रहे हैं। डेमोलिश क्या होता है? ध्वस्त करना या डिस्ट्रॉय कर देना, या फिर हो सकता है डिसमेंटल। डिसमेंटल मतलब उसके खंड खंड कर देना, ठीक है। इसका अपोजिट क्या होगा भाई? अपोजिट क्या होगा इसका? बिल्ड। तो बिल्ड क्या होता है? बनाना या फिर एस्टेब्लिश। तो एस्टेब्लिश क्या होता है? स्थापित करना, स्थापित करना। और कंस्ट्रक्ट, कंस्ट्रक्ट क्या होता है भाई? इस चीज को बनाना। तो, तो हमको पता ही है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है? डेस्पाइज। तो डेस्पाइज क्या होता है? घृणा करना या फिर हेट करना, हेटरेड सम टुवर्ड्स समवन या फिर समथिंग, किसी चीज के लिए आप घृणा करते हो, उससे हेट करते हो, ठीक है। तो डेस्पाइज हो गया। बाकी क्या आएगा और इसका सेम वर्ड क्या आएगा? अंडर वैल्यू। तो अंडर वैल्यू मतलब किसी को पर्टिकुलर वैल्यू से भी नीचा आंक रहे हैं, पर्टिकुलर वैल्यू से भी नीचा मान रहे हैं, उसके अंडर वैल्यू कर रहे हैं, तो घृणा तो वही हेटरेड हो गई एक तरीके से, है ना। जितना है वो भी नहीं मान रहे आप उसको, है ना, अंडर वैल्यू मान रहे हैं। तो अंडर वैल्यू मतलब हेट करना या घृणा करना। और क्या हो सकता है? अबोर। तो अबोर मतलब बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है यार, एग्जाम में बार बार आता रहता है। तो अबोर क्या होता था भाई? जब आप किसी पर्टिकुलर चीज के लिए बहुत हेटेड फील करते हो, है ना, एक हाई लेवल पे, उसे बोलते हैं अबोर, ठीक है। नेक्स्ट हमारे क्या है इसका अपोजिट क्या है? एडमायर। एडमायर क्या होता है? प्रशंसा करना, to appreciate someone, to appreciate someone, किसी की प्रशंसा करना, तारीफ करना, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है? डिवाउट। तो डिवाउट क्या होता है? धार्मिक। डिवाउट क्या होता है? धार्मिक या फिर रिलीजियस। तो आपने डिवोटी सुना होगा, डिवोटी सुना भी, डिवोटी है ना, तो डिवोटी तो सुना होगा। डिवोटी मतलब क्या होता है? जो धार्मिक स्थान पर जाते हैं लोग, उन्हें डिवोटीज बोलते हैं, ठीक है। तो वहीं से एक वर्ड वहीं से जो वर्ड आया है हमारा, है ना। तो डिवाउट मतलब क्या होता है? धार्मिक या फिर रिलीजियस। तो इसका सेम वर्ड क्या होगा? Pious, pious, P I O U S, P I O U S, pious, ठीक है। तो पाइस भी क्या होता है? Very religious person.
नेक्स्ट हमारा क्या है, मतलब इसका एंटोनियम क्या है, ट्रेचरस। तो ट्रेचरस क्या होता है, अधर्मी, जो धर्म के मार्ग पर नहीं चलता उसे हम बोलते हैं ट्रेचरस या फिर अधर्मी। इसका वो नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, डेफिडेंट। तो डेफिडेंट क्या होता है, संकुची या फिर जिसको अपने आप में डाउट है, he is not confident to himself, है ना, वो अपने आप में अपने आप को लेकर कॉन्फिडेंट नहीं है, है ना, ही ऑलवेज पजल्ड रहता है, पजल्ड या फिर उसको डाउट रहता है खुद में, जो कर रहा है वो ठीक कर रहा है या नहीं कर रहा है ना। तो डेफिडेंट क्या हो गया, संकोची या फिर डाउटफुल पर्सन, डाउटफुल पर्सन। तो क्या होगा भाई सेम वर्ड इसका, टिमिड। टिमिड क्या होता है, डरपोक। अगर आप डाउट में है तो आप कोई भी डिसीजन जो सही से नहीं ले पाएंगे और डरपोक हो जाएंगे, ठीक है, टिमिड। इसका अपोजिट क्या होगा, कॉन्फिडेंट। तो कॉन्फिडेंट आप में है ना, या फिर अग्रेसिव। तो अग्रेसिव क्या होता है भाई, जो बिल्कुल तेजी से अग्रेसिवली अपने डिसीजन ले पाता है, क्योंकि ही इज वेरी कॉन्फिडेंट है ना, जो भी वो कर रहा है वो ठीक कर रहा है, तो अग्रेसिव। ये हमारे वर्ड हो गए। हम देखते हैं अपने आगे के वर्ड। नेक्स्ट है हमारा डोसाइल। डोसाइल क्या होता है, आज्ञाकारी, है ना। तो डोसाइल मतलब आज्ञाकारी, he is obedient to you, जो आपकी बातें मानता है, जैसा आप चाहते हैं वैसा वो करता है ना, तो उसको हम डोसाइल बोलते हैं, फिर आज्ञाकारी बोल सकते हैं। Submissive, he submit himself to you, उसने अपने आप को जो है आपके लिए सबमिट कर दिया है, तो जैसा आप कहेंगे वैसा वो करेगा, he is very obedient to you, या फिर आपके लिए वो आज्ञाकारी है, ठीक है। तो सबमिसिव हो गया भाई। इसका अपोजिट क्या होगा, अपोजिंग। तो आपको अपोज करेगा, जैसा आप कहेंगे वैसा वो नहीं मानेगा, अपोज करेगा। फिर अनविलिंग, अनविलिंग मतलब असहमति, जैसा आप कह रहे हैं वैसा वो नहीं करेगा, या फिर अपनी इच्छा से नहीं करेगा, है ना। नेक्स्ट हमारा क्या है, एराडिकेट। तो एराडिकेट क्या होता है भाई, मिटा देना। जैसा हम, हम क्या मतलब जो पॉलिटिशियंस हैं हमेशा ही एक ही लाइन बोलते रहते हैं, एक ही स्लोगन होता है उनका, गरीबी हटाओ गरीबी हटाओ ना, एराडिकेट पॉवर्टी, एराडिकेट पॉवर्टी, है ना, या फिर हम गरीबी हटाएंगे ऐसे बोलते रहते हैं ना, we will eradicate poverty from the country, है ना, जो कि आज तक हो तो नहीं पाया अच्छे से। तो एराडिकेट क्या होता है, मिटा देना या फिर हटा देना, पूरी तरीके से उसको हटा फेंक, उखाड़ फेंकना, ठीक है। तो अबॉलिश भी क्या होता है, अबॉलिश भी सेम बात होता है ना, या फिर अपरूट कर देना, अपरूट मतलब जड़ से उखाड़ देना, जड़ से उखाड़ देना। इसका अपोजिट क्या होगा, प्रिजर्व। तो प्रिजर्व क्या होता है, बचा कर रखना, उसे बनाए रखना, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है, एटर्नल। तो एटर्नल क्या होता है, निरंतर या फिर कंटिन्यूअसली, जो बिना थके या फिर बिना रुके चलता रहता है, विदाउट स्टॉपिंग, है ना, कंटिन्यूअसली फॉर द एजलेस या फिर फॉर द लॉन्ग लाइफ, है ना, हमेशा के लिए चलता रहे, उसे बोलते हैं एटर्नल। जैसे हम ह्यूमन की बात करते हैं, ह्यूमन इज एटर्नल नॉट, नहीं, तो हम लोग एटर्नल नहीं है, we will not continue for ever, है ना, हमें एक दिन सबको समाप्त होना है, है ना, वी विल डाई, ऐसे कह सकते हैं ना, हम लोग जो है एक, एक टाइम पर आकर मर ही जाएंगे। तो एटर्नल क्या होता है, निरंतर जो चलता रहता है। तो human being is not eternal, सबको एक दिन जाना ही है। तो एटर्नल क्या होता है, निरंतर। तो सेम वर्ड क्या होंगे इसके, परपेचुअल। तो परपेचुअल क्या होता है भाई, continuing for a long period without stopping, बिना रुके हुए लॉन्ग पीरियड तक चल, चलते रहना, उसे बोलते हैं परपेचुअल या फॉर एवर, हमेशा के लिए, एजलेस, है ना, एजलेस, बिना मतलब बहुत लाखों करोड़ों एज में चलते ही रहेगा वो हमेशा के लिए। इसका अपोजिट क्या होगा, टेम्परेरी या फिर अस्थायी। तो we all are temporary to this earth, हम इस अर्थ पे क्या सारे के सारे टेम्परेरी है, कुछ समय के लिए आए हैं ना। नेक्स्ट हमारा क्या है, फेरोसियस। तो फेरोसियस क्या होता है, उग्र। फेरोसियस क्या होता है, उग्र, है ना, एग्रेसिव इंसान। तो इसका सेम वर्ड क्या होगा, फाइस। तो फाइस क्या होता है, फाइस क्या होता है ना, तो फाइस मतलब होता है वेरी एंग्री या फिर एग्रेसिव, वेरी एंग्री या फिर एग्रेसिव। तो ये हो गया भाई। इसका अपोजिट क्या होगा? Mild and gentle, mild and gentle, नर्म या फिर विनम्र इंसान, ऐसे बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है? फीकल। तो फीकल क्या होता है? अस्थिर, is not very much stable, उसे बोल सकते हैं फीकल, है ना। इमेजिन करो एक पतला सा तार है उस पर आप चल रहे हो, पतला सा तार है उस पर आप चल रहे हो ना, तो यू फीकल, आप इधर उधर जो है मतलब गिरने का हो जाएगा, है ना। तो fickle, you are not stable, आप पूरी तरह से स्टेबल नहीं है वहां पर, है ना, अस्थिर है, तो उसे बोल सकते हैं। तो फीकल क्या होता है भाई? डगमगाना, ऐसे बोल सकते हैं, अस्थिर या फिर अनस्टेबल। अपोजिट क्या होगा? Constant stable firm, constant stable and firm, है ना, मजबूती से आप वहां पर टिके हुए हैं। नेक्स्ट हमारा क्या वर्ड है भाई? फ्रेगाइल। तो फ्रेगाइल क्या होता है भाई? फ्रेगाइल मतलब नाजुक या फिर भंगूर। तो ये हिंदी हो गया, हिंदी में भंगूर बोलते हैं ना। तो फ्रे, फ्रेजाइल मतलब जो आसानी से टूट जाते हैं, आपने हल्का सा फोर्स अप्लाई किया और वो टूट गया। जैसे कि नमक, तो अगर नमक हमारा है मतलब जो उस फॉर्म में आता है, पिसा हुआ नहीं वैसा वाला ना, तो नमक पर अगर हल्का सा मारोगे कुछ थोड़ा हथौड़ा वगैरह तो वो तुरंत टूट जाता है ना, डिवाइड हो जाता है, तो उसे हम क्या बोलेंगे? फ्रेगाइल, है ना। और कुछ नहीं होती है ऐसे ऐसी मेटल वगैरह में, मेटल जो होते हैं कॉपर, एल्यूमिनियम, सिल्वर, गोल्ड, उन्हें आप पीटोगे तो वो पतली होती जाएंगे लेकिन वो टूटेंगी नहीं इतनी जल्दी, है ना। तो उन्हें बोलते हैं हम स्ट्रॉन्ग या फिर टफ। वैसे तो साइंस में कुछ और बोलते हैं, मेलिएबल बोलते हैं, मेलिएबल है ना, चलो कोई बात नहीं। तो फ्रेगाइल का जो अपोजिट है वो मेलिएबल भी हो सकता है, ठीक है। तो ब्रिटल क्या हो गया? सेम वर्ड हो गया, टूट जाते जल्दी से। अपोजिट क्या होगा? टफ एंड स्ट्रॉन्ग, जो नहीं टूटेंगे इतनी जल्दी। नेक्स्ट वर्ड क्या है? गैरुलस। तो गैरुलस क्या होता है? बातूनी, जो बहुत बातें करता है, है ना, इधर उधर की बातें करता है, मतलब चलता ही रहता है उसका मुंह, टॉकेटिव। तो गैरुलस मतलब वेरी टॉकेटिव इंसान, तो टॉकेटिव हो गया। वॉल्यूबल है ना, वॉल्यूबल आप समझ सकते हो वॉल्यूम से, तो वॉल्यूम मतलब आवाज हाई करना, तो वॉल्यूबल मतलब जो बहुत बातें करता है। अपोजिट वर्ड क्या होगा इसका भी? टेसिटर्न। तो टेसिटर्न क्या होता है? जो सिर्फ मतलब कम कम बातें करता है, अल्पभाषी, क्या बोलेंगे उसको? अल्पभाषी, बहुत कम बात करता है, इधर उधर की बातें वो नहीं करता है, तो टेसिटर्न। नेक्स्ट वर्ड क्या है हमारा? ग्लूमी। तो ग्लूमी क्या होता है भाई? उदास या फिर सैड, है ना। तो he is feeling gloomy today, तो ग्लूमी मतलब उदास फील कर रहा है। इसका सेम वर्ड क्या होगा? मर्की या फिर डल। तो डल मतलब समझ पा रहे हो ना कि इसका डल दिखेगा, डल डल मतलब वो उदास है आज, है ना, तो डल हो गया। इसका अपोजिट क्या होगा? अपोजिट ब्राइट। तो ब्राइट मतलब चमक या फिर रेडिएंट। तो रेडिएंट मतलब भी उसमें कुछ मतलब एनर्जी निकल रही है, रेडिएंट निकल रहा है, तो मतलब चमक आ रही है उसके चेहरे पर। तो ये कब आएगी? When when he is happy, जब वो हैप्पी होगा तब उस पर चमक आएगी, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? इनक्रेडिबल या फिर अतुल्य या फिर अविश्वसनीय, सब विश्वास नहीं किया सकता है ना, आपने कुछ ऐसा कर दिया है, या फिर अतुल्य जिसकी तुलना नहीं की जा सकती है ना, is not comparable to anything. जैसे हम इंडिया के बारे में बोलते हैं, है ना, our incredible India, तो अतुल्य भारत, जिसको हम किसी तुलना नहीं कर सकते, अपने आप में यूनिक है, ठीक है। तो इनक्रेडिबल इंडिया हो गया भाई। अनबिलीवेबल मतलब सेम सेम होता है इसका मतलब भी, ठीक है। तो अपोजिट क्या होगा इसका? पॉसिबल है ना, जिसकी तुलना पॉसिबल हो या फिर जिसमें बिलीव किया जा सके, बिलीवेबल, ठीक है भाई, संभव या फिर विश्वसनीय। हम देखेंगे अपने नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड हमारे क्या है?
तो ये हमारा नेक्स्ट है। नेक्स्ट हमारा वर्ड क्या है भाई? इंटीग्रेशन। तो इंटीग्रेशन क्या होता है? एकीकरण करना है, फिर जोड़ना, यूनिफाई करना है ना, सबको एक ही जगह ले आना, एक ही छत के नीचे ले आना, अंडर वन ब्लैंकेट, ठीक है। तो इंटीग्रेशन क्या हो गया भाई? सबको एक जगह लाना। जैसे हमने ये वर्ड तो यूज किया अपने साइकोलॉजी में भी है ना, कि इंटीग्रेशन एजुकेशन है फिर इंक्लूसिव एजुकेशन, बच्चों को जो है सब हर तरह के बच्चों को एक साथ ही पढ़ाना है ना। ये होता है सेग्रीगेशन, अलग कर देना, एक होता है इंटीग्रेशन, सबको साथ में ले आना, चाहे वो बच्चा डिसेबल है, किस तरह का बच्चा है, सबको हम एक ही साथ नॉर्मल क्लासरूम में पढ़ाएंगे, उसे हम बोलते हैं इंटीग्रेशन। और अलग अलग करना क्या होता है भाई? ये जो डिसेबल बच्चे हैं फिर जो अलग बच्चे हैं ना, उन्हें हम अलग पढ़ाएंगे, स्पेशल स्कूल में पढ़ाएंगे, नॉर्मल बच्चों के साथ नहीं पढ़ाएंगे, तो हम बोलते हैं सेग्रीगेशन, अलग करना, जो कि गलत मेथड है, ठीक है। तो इंटीग्रेशन क्या होता है? एकीकरण करना, मिलाना सबको है ना, यूनिफाई करना, यूनिटी करना, या फिर यूनिफिकेशन, तो एक ही मतलब हो गया ना। अपोजिट क्या होगा? फ्रेगमेंटेशन। तो फ्रेगमेंटेशन क्या होता है भाई? खंड में तोड़ने ना, खंड में तोड़ देना, फिर खंड में विभाजित कर देना, विखंडन, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड क्या हमारा? इंटरप्रेट। तो इंटरप्रेट क्या होता है भाई? तो इंटरप्रेट मतलब होता है निडर, जो जिसको डर नहीं लगता है ना, निडर इंसान, फियरलेस या फिर गैलेंट। तो क्या होता है इसका सिनोनिम क्या हो जाएंगे इसके? फियरलेस या फिर गैलेंट। तो फियरलेस कौन हो गया? जिसमें फियर नहीं है, डर नहीं है, या फिर गैलेंट। तो गैलेंट या आप यहाँ से ऐसे याद कर सकते हैं, हमारे जो सोल्जर्स होते हैं उन्हें गैलेंट अपने ब्रेव के लिए, ब्रेवरी के लिए क्या मिलता है? गैलेंट्री अवार्ड मिलता है। तो गैलेंट्री अवार्ड मतलब बहादुरी वाला अवार्ड है। तो गैलेंट मतलब क्या होता है? गैलेंट मतलब बहादुर होता है, ठीक है। तो वही हो गया, निडर हो गया है ना, गैलेंट्री अवार्ड से याद कर सकते हैं इसको, गैलेंट मतलब बहादुर। फिर इसका अपोजिट क्या होगा? मीक। तो मीक क्या होता है? डरपोक, या फिर यहाँ बोल सकते हैं हम टेमिड। टेमिड भी क्या होता है? डरपोक ही होता है, ठीक है, मीक हो गया। नेक्स्ट हमारा क्या है? जुबिलेंट। जुबिलेंट क्या होता है? तो जुबिलेंट मतलब होता है वेरी लाइवली, जो काफी लाइवली है, खुश है, हैप्पी है, ठीक है। तो उल्लस, उल्लसित, हिंदी क्या होगी? उल्लसित। तो जुबिलेंट मतलब क्या होता है भाई? वेरी हैप्पी, वेरी हैप्पी, ठीक है। तो इसका एक्स, हाँ, एक्सटैटिक, पहला वर्ड क्या हमारा? एक्सटैटिक। एक्सटैटिक क्या होता है भाई? फीलिंग वेरी हैप्पीली या फिर एक्सट्रीमली हैप्पी, एक्सटैटिक बोल सकते हैं उसको। फिर रिजॉइसिंग, रिजॉइसिंग एक दोबारा से जॉय मनाना है, जॉय। तो रिजॉइसिंग कहाँ से वर्ड आया? जॉय से आया। जॉय मतलब क्या होता है? खुशी। तो रिजॉइसिंग या फिर हैप्पी, तो सिंपल वर्ड है आपका ना। अपोजिट क्या होगा भाई इसका? सोरोफुल। सोरो क्या होता है? उदास, उदासी। तो सोरोफुल हो गया उदास, ठीक है, ये इसका अपोजिट हो गया। नेक्स्ट हम देखते हैं जियोडिशियस। तो जियोडिशियस मतलब विवेकी पूर्ण या फिर जो अपना विवेक का इस्तेमाल कर कर डिसीजन लेता है, ठीक है। काफी मतलब उसका जो जजमेंट होता है अच्छा जजमेंट होता है, डिसीजन जो सोच समझ कर ले पाता है, एक अच्छा सोच समझ कर, जल्दी में नहीं लेता है वो, ठीक है। तो उसमें क्या बोलेंगे? ज्यूडिशियस, है ना, ज्यूडिशियस। तो विवेकपूर्ण या फिर वाइज। वाइज भी क्या होता है? चतुर या फिर जो अपना दिमाग का इस्तेमाल अच्छा करता है। कॉजन मतलब देखभाल कर, देखभाल है ना, वेरी केयरफुली, या फिर प्रूडेंट। तो प्रूडेंट क्यों क्या होता है? विवेकी, जो according to situation, according to situation एक बेहतर रोल निभा सके या फिर बेहतर परफेक्ट सॉल्यूशन ला सके आपके लिए ना, तो उसे बोल सकते हैं प्रूडेंट या फिर विवेकी इंसान, अपना विवेक का इस्तेमाल करके उस सिचुएशन को निपट सके उससे, ठीक है। अपोजिट क्या होगा इसका? रैश। तो रैश क्या होता है जल्दबाजी में। तो रैश मतलब जल्दबाजी में डिसीजन लेना, जो कि एक परफेक्ट डिसीजन नहीं होंगे या फिर जो अच्छे डिसीजन नहीं होंगे, ठीक है। अविवेकी, तो यहाँ हमने अपने विवेक का इस्तेमाल अच्छे से नहीं किया। नेक्स्ट हमारा क्या है? लीथल। तो लीथल क्या होता है? घातक। लीथल क्या होता है? घातक, या फिर जो हमें काफी ज्यादा हार्म पहुंचा सकता है, even it can cause death, है ना, इतना फैटल हो सकता है, इतना दुखदाई हो सकता है कि डेथ भी हो सकती है। तो लीथल मतलब क्या होता है? घातक, है ना। तो इसके सेम वर्ड क्या होंगे? मेलिगे मेली मेलिग्नेंट है। तो मेलिग्नेंट क्या होता है भाई? मेलिग्नेंट मतलब घातक या फिर विच कैन कॉज डेथ, जो हम डेथ भी करवा सकता है, ठीक है, डेंजरस या फैटल। तो फैटल भी यही होता है, एक्सट्रीमली डेंजरस। अपोजिट क्या होगा इसका? हार्मलेस। हार्मलेस मतलब जो बिल्कुल भी हमको हार्म नहीं करेगा, बिल्कुल भी दुख नहीं पहुंचाएगा, हानि रहित, है ना, हानि नहीं होगी। नेक्स्ट हमारा क्या है? मीग्र। तो मीग्र क्या होता है? मीग्र मतलब होता है अल्प, बहुत कम मात्रा में, वेरी लिटिल। तो मीग्र क्या होता है? मीग्र ये भी जो है फेमस वर्ड है, फिर अच्छा वर्ड है जो एग्जाम में आता रहता है ना। तो मीग्र क्या होता है? अल्प या फिर वेरी लिटिल। तो इसका अपोजिट क्या होगा भाई? अपोजिट होगा प्लेंटीफुल। प्लेंटीफुल क्या होता है? बहुत ज्यादा मात्रा में, है ना, एडुकेट, ठीक है। तो इसका अपोजिट क्या होगा? अपोजिट बोल रहा हूं मैं, सेम वर्ड क्या होंगे? अल्प, वेरी लिटिल, वेरी लिटिल या फिर इनएडिक्वेट। इनएडिक्वेट मतलब अपर्याप्त, जितना हम चाह रहे थे उतना नहीं है, बहुत कम है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, हमारा नेक्स्ट वर्ड क्या है? मेटिकुलस। तो नेक्स्ट हमारा क्या है भाई? इधर थोड़ा सा कर लेते हैं इसको, हम्म, ठीक है, मेटिकुलस। तो मेटिकुलस क्या होता है? सतर्क या फिर वेरी केयरफुल, वेरी केयरफुल, जो केयरफुली काम करता है ना, उसे बोल सकते हैं मेटिकुलस या सतर्क। तो केयरफुल, ठीक है भाई। मेथड मेथड मेथोडिकल, तो मेथोडिकल क्या हो गया? जो एक पर्टिकुलर मेथड के हिसाब से पर्टिकुलर स्टेप वाइज मैनर में चलता है ताकि कोई भी गलती ना हो, ही इज वेरी केयरफुल, तो उसको हम बोल सकते हैं मेथोडिकल। या फिर परफेक्शनिस्ट, परफेक्शनिस्ट जो सारे काम कैसे करेगा? परफेक्ट करेगा, एक परफेक्ट वे में अप्रोच करेगा उनको, ठीक है भाई। इसका अपोजिट क्या होगा? केयरलेस। तो केयरलेस क्या हो गया भाई? केयरलेस जो देखभाल करके काम नहीं करता, लापरवाह इंसान, अपोजिट हो गया। नेक्स्ट हमारा क्या है? मॉर्बिड। तो मॉर्बिड क्या होगा? रोगग्रस्त। रोगग्रस्त, इसको किसी डिसीज ने घेर रखा है, बीमारी रहती है उसको, है ना, वीक रहता है काफी इंसान, तो मॉर्बिड या फिर रोगग्रस्त। तो डिप्रेस हो जाएगा, वीक रहेगा तो डिप्रेस हो जाएगा ना, कोई बीमारी उसको हो जाएगी तो। या गैस्टली, तो गैस्टली भी क्या होता है? गैस्टली भी सेम ही वर्ड होता है, कोई बीमारी जो आपको इस तरीके से घेर ले कि उससे डेथ भी हो जाए, तो गैस्टली बोल सकते हैं उसको, है ना। या नेस्टी, तो नेस्टी भी सेम है, ठीक है। नेस्टी मतलब यही होता है कि एक पर्टिकुलर रोग ने फिर डिसीज ने आपको घेर लिया है, तो नेस्टी, ठीक है। आ, इसका अपोजिट क्या होगा? चीयरफुल। चीयरफुल क्या होता है भाई? इंजॉय करना, आनंद लेना, ठीक है, आनंदित। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या होगा? नेफेरियस। तो नेफेरियस क्या होता है? नेफेरियस मतलब दुष्कर्मी। दुष्कर्मी मतलब जो दुष्कर्म करता है, फिर ऐसे काम करता है जो लोगों को पसंद नहीं आते या फिर किसी के लिए दुखदायी होते हैं, पेनफुल होते हैं, बैड होते हैं, ठीक है। तो विक्ट, इसका सेम वर्ड क्या होगा? विक्ट। विक्ट मतलब क्या होता है? दुष्ट, दुष्ट या फिर दुराचारी, जो बुरे काम करता है, ठीक है। या फिर इनक्विटस, तो इनक्विटस मतलब भी सेम हो गया, ठीक है। आपको कोई मतलब हानि पहुंचाता है या फिर कोई आपको पेनफुल सिचुएशन देता है या फिर आपको लूटता है, ठीक है। तो सिंपल सा एग्जाम्पल इसका बोल सकते हैं, जो गली में मतलब सब्जी वब्जी वाले आते हैं वो कम तोल कर चले जाए, कुछ चालाकी करके, तो उसको हम बोल सकते हैं छोटे वे पर, ठीक है, दुष्कर्मी या फिर दुष्ट इंसान, ठीक है। आ, इसका अपोजिट क्या होगा? प्लीजिंग। तो प्लीजिंग क्या होता है? प्लीजिंग मतलब जो हमको सुख देता है, सुखदाई, ठीक है। तो सुखदाई क्या हो गया? प्लीजिंग, है ना, प्लेजेंट। नेक्स्ट हमारा क्या है भाई? नेक्स्ट हमारा नोटोरियस। तो नोटोरियस क्या होता है? कुख्यात व्यक्ति। कुख्यात मतलब जो बुरे कर्म, बुरे कामों के लिए मतलब जाना जाता है, लोग उसको काफी बुरा मानते हैं, डिसरेस्पेक्टफुल या फिर डिसरेप्यूटेबल, जिसकी कोई रेप्यूटेशन नहीं है, समझ रहे हो भाई। तो नोटोरियस क्या हो गया, खूंखार, या फिर डिसरेप्यूटेबल, जिसको रेप्यूटेबल नहीं है, वो फेमस मतलब है तो नहीं, अपने गलत कामों के लिए, ठीक है। तो उसका अपोजिट क्या होगा, अपोजिट क्या होगा, पॉपुलर, जो वेरी पॉपुलर है, रेप्यूटेड है, है ना, काफी ज्यादा फेमस है, प्रतिष्ठित, लोग उसको मानते हैं, जानते हैं, पहचानते हैं, फेमस, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या होगा, ओमिनस। तो ओमिनस क्या होता है, अशुभ। ओमिनस क्या होता है, अशुभ, या फिर जिससे हम मानते हैं कि इससे कुछ गलत हो सकता है, ठीक है, थ्रेटनिंग हो सकता है ये काम। तो ओमिनस क्या होता है, अशुभ, जिसको हम शुभ नहीं मानते, ठीक है। तो सेम वर्ड क्या होगा इसका, थ्रेटनिंग। थ्रेटनिंग मतलब जिससे कुछ गलत हो सकता है आगे जाकर, है ना। फिर नेक्स्ट क्या हमारा, मतलब इसका एंटोनियम क्या है, ऑस्पिशियस या फिर शुभ। शुभ है ना, शुभ, जो काम शुभ होते हैं उसे बोलते हैं ऑस्पिशियस। तो आपने ये वर्ड जो बहुत बार सुना होगा या फिर आपने भी फॉरवर्ड किया होगा, है ना। जब होली दिवाली आता है तो हम ऐसे मैसेज जो है आगे फॉरवर्ड करते हैं, फिर लोगों को ग्रीट करते हैं इन मैसेज के through, I wish you this this, है ना, on this auspicious day of Diwali, on this auspicious day of Holi, है ना। तो इस तरीके से हम ग्रीटिंग्स लोगों को लिखते हैं, ठीक है। तो ये सारे हमारे वर्ड हो गए, 90 वर्ड्स हो गए। तो मैं ऐसे जो आपको 200 वर्ड कराऊंगा, ठीक है, इतने हमने कर लिए, आगे भी करेंगे, जल्दी जल्दी ही करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।